gidh एक विशाल मांसाहारी पक्षी है, जो अपनी मुर्दाखोर और गंदगी खाने की प्रकृति के लिए जाना जाता है। पारिस्थितिक तंत्र को बनाए रखने में इस पक्षी का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि गंदगी खाकर यह कई प्रकार की बीमारियों के प्रसार को रोकता है। आज के इस वीडियो में हम gidh ke baare me कुछ महत्वपूर्ण facts जानेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। gidh की प्रजातियों दो समूहों में विभाजित हैं। एक नई दुनिया के gidh और दो पुरानी दुनिया के gidh. नई दुनिया के gidh अमेरिका और कैरिबियन देशों में पाए जाते हैं, जबकि पुरानी दुनिया के gidh यूरोप, एशिया और अफ्रीका में पाए जाते हैं। दुनिया भर में gidh की तेईस प्रजातियां हैं, जिसमें से सात नई दुनिया की gidh और पंद्रह पुरानी दुनिया की gidh प्रजातियां हैं। ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका को छोड़कर हर महाद्वीप पर कम से कम एक प्रजाति का gidh अवश्य पाया जाता है। gidh का जीवन काल प्रजाति के अनुसार भिन्न भिन्न होता है। का जीवन काल जहां लगभग दस वर्ष होता है, वहीं किंग vulture का जीवन काल लगभग तीस वर्ष होता है। gidh सबसे ऊंची उड़ान भरने वाला पक्षी है। इसकी प्रजाति रूपर्ट्स ग्रिफन vulture ने उन्नीस सौ तिहत्तर में आइवरी कोस्ट में सबसे ऊंची उड़ान सैंतीस हजार फीट की भरी थी। ये ऊंचाई माउंट एवरेस्ट उनतीस हजार उनतीस फीट से भी बहुत अधिक है। इतनी ऊंचाई पर ऑक्सीजन की कमी के कारण अन्य पक्षी प्रायः मर जाते हैं। कई रैप्टर्स के विपरीत gidh अपेक्षाकृत सामाजिक होते हैं। वे अक्सर बड़े झुंडों में रहते हैं, उड़ते हैं और खाना खाते हैं। गिद्धों के समूह को कमिटी, वनु या वोल्ट कहा जाता है। उड़ान भरते हुए गिद्धों के समूह को कट्टल कहा जाता है। जब गिद्धों का समूह मरे हुए जानवर को एक साथ खा रहा हो तो उस समूह को वेक कहा जाता है। gidh मांसाहारी होते हैं। वे ऐसे मृत पशुओं और सड़ा हुआ मांस खा सकते हैं जो अन्य जानवरों के लिए विषाक्त हो सकता है। इस कारण गिद्धों का पारिस्थितिक तंत्र में एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है, क्योंकि वे मृत पशुओं और सड़े हुए मांस को खाकर बीमारियों का प्रसार रोकते हैं। ऐसा नहीं है कि gidh सिर्फ सड़ा हुआ मांस ही खाते हैं। पाम नट vulture अखरोट, अंजीर, मछली और पक्षियों को भी खाते हैं। ये कीड़े और ताज़ा मांस भी पसंद करते हैं। अफ्रीकी gidh प्रजाति लैपेट फेस्ट vulture मुर्गी के जीवित बच्चों को खाना बहुत पसंद करते हैं। भोजन करते समय gidh अपनी सामाजिक व्यवस्था बनाए रखते हैं। आकार में बड़े और मजबूत चोंच वाले gidh पहले भोजन करते हैं, छोटे gidh बड़े और प्रमुख प्रजातियों के gidh द्वारा छोड़े गए भोजन के अवशेष खाते हैं। gidh की दृष्टि और गंध क्षमता तेज होती है, इस कारण वे एक मील या इससे भी अधिक दूरी से मृत जानवर खोज सकते हैं। पुरानी दुनिया के गिद्धों की सूंघने की शक्ति बहुत अच्छी नहीं होती, इसलिए शिकार खोजने के लिए वे अपनी तीव्र दृष्टि पर अधिक निर्भर होते हैं।
इसके विपरीत नई दुनिया के गिद्धों की सूंघने की शक्ति तेज होती है। gidh एक बार में अपने शरीर के वजन का 20 परसेंट भोजन खा सकते हैं। गिद्धों के सिर और गर्दन पर पंख नहीं होते, इस कारण जब वे मृत और सड़े हुए जानवरों को खाते हैं तो बैक्टीरिया और अन्य परजीवी उनके पंखों में घुसकर संक्रमण का कारण नहीं बन पाते, इसलिए भी ऐसी सामग्री खाकर भी ये स्वस्थ रह पाते हैं जिन्हें खाकर अन्य जानवर संक्रमित हो जाए। गिद्धों को अक्सर दूसरे मांस खाने वाले जानवरों के साथ शिकार को खाते हुए देखा जाता है। इसका कारण gidh के नाखून कुंद और पैर कमजोर होते हैं। यदि मृत जानवर का शरीर चीर कर खोलने के हिसाब से बहुत कठोर हो तो दूसरे शिकारी जानवरों द्वारा उस लाश के चीर जाने का इंतजार करते हैं और फिर उसे खाते हैं। gidh के पेट का अम्ल अन्य जानवरों या पक्षियों के पेट में पाए जाने वाले अम्ल से काफी तीव्र और प्रबल होता है। इस कारण gidh खतरनाक बैक्टीरिया से संक्रमित सड़े हुए जानवरों को खा पाता है। ये अम्ल उन बैक्टीरिया को नष्ट कर देते हैं और इस तरह gidh उनके दुष्प्रभाव से बेअसर रहता है। gidh के पेट में पाया जाने वाला अम्ल हैजे और एंथ्राक्स जैसी बीमारियों के जीवाणुओं को भी नष्ट कर सकता है। बियर्डेड vulture दुनिया का एकमात्र ऐसा जीव है जो अपने भोजन में 70 से 90 परसेंट तक हड्डियों को खा लेता और आराम से पचा जाता है। 100 अफ्रीकन व्हाइट बैक्ड vultures का समूह तीन मिनट में मृत जीव के 50 किलोग्राम मांस को चीर सकता है। यह एक मिथक है कि gidh स्वस्थ पशुओं का शिकार करते हैं। gidh अधिकांशतः मृत जानवरों को खाते हैं। जब भोजन दुर्लभ हो और आसपास कोई मरा हुआ जानवर उपलब्ध न हो तो सामान्यतः वे बीमार, घायल या दुर्बल जीव का शिकार करते हैं। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को ऑन कर ले ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। धन्यवाद।